संविधान नारा है, सहारा यही है, भीम का दिया है उजियारा यही है। जात भेद न टूटे इंसान दुखी है, मुट्ठी भर शोषक है वही सुखी है। जो भी थोड़े आगे बढ़े छीन लिए हैं, लालच में ईमान बेचे इंसान नहीं है। धर्म नीत अब तो अनीत बन गई, मंदिरों में मस्जिदों में जाए ठन गई। हमारे संविधान पर अतिक्रमण किया जा रहा है, विध्वंस करने की कोशिश की जा रही है। इसके जगह राजतंत्र लाने के लिए और प्रयास किया जा रहा है। इस प्रयास को रोकना होगा। कोई भी व्यक्ति हो, आज राजतंत्र नहीं सहन कर सकता है। राजतंत्र में क्या ऊंच नीच की व्यवस्था है, बहुत से पाखंड भरे हुए हैं, हम लोगों के बिल्कुल जीवन के खिलाफ है। महिलाएं अगर बराबर है तो ये बताइए, क्या कोई महिला अगर पुरुष से शादी करना चाहे किसी भी वर्ग के पुरुष से, तो आप स्वतंत्रता देंगे? नहीं देंगे। स्वतंत्रता नहीं दी जाती है उसे। समाज में ये सोचने की बात है, क्या महिलाओं का स्तर बराबर है? अनुसूचित जात, जनजाति, अल्पसंख्यक और पिछड़ी जाति की महिलाओं की स्थिति और उच्च वर्ग की महिलाओं की स्थिति क्या बराबर है? नहीं है। आदरणीय अध्यक्ष महोदय, प्रिय भाइयों एवं बहनों, आज का विषय हम सभी को ज्ञात ही है। जुल्म अगर होते हैं तो जुल्म का संहार कर जिंदगी जीना है तो मौत से न डर। जुल्म और सितम बहुत सह लिए, अब अंगड़ा ले, बहुत देर हो गई, अब राजनीति की चाबी हत्या ले। भाइयों, आज के समय में सरकार के द्वारा ऐसे छल प्रपंच से कार्य किए जा रहे हैं जो कि गरीबों के, अनुसूचित जात, जनजात, पिछड़ा वर्ग एवं अल्पसंख्यकों के खिलाफ हैं। हमारे संविधान पर अतिक्रमण किया जा रहा है, विध्वंस करने की कोशिश की जा रही है। इसके जगह राजतंत्र लाने के लिए और प्रयास किया जा रहा है। इस प्रयास को रोकना होगा। कोई भी व्यक्ति हो, आज राजतंत्र नहीं सहन कर सकता है। राजतंत्र में क्या ऊंच नीच की व्यवस्था है, बहुत से पाखंड भरे हुए हैं, हम लोगों के बिल्कुल जीवन के खिलाफ है। और हमारा जो संविधान है वो हमें स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व की भावना देता है और उसी संविधान से देश चलता है। हम सब भारतवासी हैं और संविधान की उसी से चलना चाहिए। और वर्तमान गवर्नमेंट के द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं वो तो सभी के समक्ष हैं, जनता के खिलाफ भी, और केवल दिखावा कर रहे हैं, अच्छे अच्छे कार्य करने की, विकास की भी दिखावा कर रहे हैं। अभी मणिपुर में जो घटना हुई वो भी बड़ी दुखद हुई और अन्य बहुत सारे कार्य और देश को बर्बाद करने के कार्य किए जा रहे हैं। हमारे देश में पहले 55 लाख करोड़ कर्ज था और इनके समय में 8 साल में 85 करोड़ कर्ज कर दिया गया। बताओ, देश तो बर्बाद हो ही रहा है। आप सभी को आगे अपने वोट का बहुत ध्यान रखना है। और हम तो मांग करते हैं, हम सभी की ये मांग है कि ईवीएम के स्थान पर बैलेट पेपर से वोट कराया जाना चाहिए। अगर आप सत्य हैं तो क्यों पीछे हट रहे हैं? आपकी बात सत्य है और आप अच्छा काम करते हैं तो बैलेट पेपर से क्यों नहीं वोट कराते हैं? यही जनता की मांग है। और जो महिलाओं का आरक्षण दिया जा रहा, केवल अभी दिखावा कर रहे हैं, वो तो अच्छी बात है अगर महिलाओं को आरक्षण देते हैं, लेकिन समाज में ये सोचने की बात है क्या महिलाओं का स्तर बराबर है? अनुसूचित जात, जनजाति, अल्पसंख्यक और पिछड़ी जाति की महिलाओं की स्थिति और उच्च वर्ग की महिलाओं की स्थिति क्या बराबर है? नहीं है। जो वर्ग सामाजिक स्थिति में उच्च स्तर पर होता है वही समाज में, समाज के अलावा वह राजनीति में, धर्म में और अर्थ में भी उच्च स्थान पर होता है। अभी अगर देखा जाए तो खेत हर मजदूर और झाड़ू पोछा वाली महिलाएं, कौन महिलाएं मिलती हैं? वो SC ST अनुसूचित जाति की ही महिलाएं मिलती हैं। तो जब स्थिति बराबर नहीं है तो किस तरह से? हम तो इस बात की को धन्यवाद देते हैं कि अच्छी बात है, लेकिन इस तरह से आरक्षण दिया जाना चाहिए। अनुसूचित जात, जनजाति, पिछड़ा वर्ग, इनका ध्यान विशेष विशेष देना पड़ेगा। क्या महिलाएं अगर बराबर है तो ये बताइए, क्या कोई महिला अगर पुरुष से शादी करना चाहे किसी भी वर्ग के पुरुष से, तो आप स्वतंत्रता देंगे? नहीं देंगे। स्वतंत्रता नहीं दी जाती है, उसे मना कर दिया जाता है। समाज की स्थिति बराबर नहीं है। और मैं जो महिलाएं सताई जाती है, झाड़ू पोछा वाली महिलाएं सताई जाती है, खेत हर महिलाएं सताई जाती हैं, जो मजदूर वर्ग की महिलाएं वो सताई जाती हैं, ये किस वर्ग से आती हैं, ये सोचना होगा। और वैसे ये अच्छी बात है महिलाओं को आरक्षण देना, लेकिन कायदे से देना होगा, जिसकी तो समाज में मांग है और इससे प्रजातंत्र मजबूत होगा। अच्छा, संविधान के ऊपर मैंने थोड़ा सा लिखा है, कविता हम एक सुनाते। संविधान नारा है, सहारा यही है, भीम का दिया है उजियारा यही है, जात भेद न टूटे इंसान दुखी है, मुट्ठी भर शोषक है वही सुखी है, जो भी थोड़े आगे बढ़े छीन लिए हैं, लालच में ईमान बेचे इंसान नहीं है, धर्म नीत अब तो अनीत बन गई, मंदिरों में मस्जिदों में जाए ठन गई। इंसा को इंसा से तोड़ रही है, नोट वोट सब ये मर बटोर रही है। संविधान नारा सहारा यही है, भीम का दिया अमृत है निराला यही है। शोषक तो अपनी सारी चाल चल रहे, तोड़ तोड़ इनको निचोड़ रहे हैं। सरेआम इज्जत को लूट रहे हैं, शोषितों का सिर और लाठी वही है। भीम का दिया सजीवन है और जीवन यही है। कत्लेआम आम जनी रोज हो रहे हैं, बलात्कारी भी छुपे आम घूम रहे। धिक्कार ऐसे जीवन को जमान नहीं है, जुल्म को मिटा दे वह इंसान वही है। भीम संविधान नारा है सहारा वही है, भीम की दी पुकार है बहार वही है। अपनी कमी को सुधार लीजिए, जुल्म करे कोई तो जवाब दीजिए। एकता में शक्ति है जान लीजिए, दलितों का वर्ग है मान लीजिए। संविधान नारा है सहारा यही है, भीम का दिया चमन है और अमन यही है। सारे स्वार्थ जोड़ आज मान जाओ तुम, देश के सच्चे मालिक हो जान जाओ तुम। एक झंडे तले अहंकार मचा दो, एक झंडे तले अहंकार मचा दो। राजनीति तुम्हारी है कुछ करके दिखा दो। संविधान नारा है सहारा वही है, भीम का दिया न्याय है और प्यारा वही है। शोषकों के छक्के आज छूट रहे हैं, आपस में लड़ा लड़ा के लूट रहे हैं। एक तीर से दो शिकार कर रहे, मोटा मोटा पेट और मोटा कर रहे। संविधान नारा सहारा यही है, भीम का दिया जीवन है निराला यही है। भीम का दिया जीवन है निराला यही है। आत्मा भीम की पुकार रही है, घुस जाओ संसद में हर धाम वही है। घुस जाओ संसद में हर धाम वही है। अनेकता का अब ना बार कीजिए, एकता का शोषण पे बार कीजिए। अनेकता का अब ना नाम लीजिए, एकता का शोषण पे बार कीजिए। संविधान तारा सहारा यही है, भीम का दिया सूरज है उजियारा यही है। भीम का दिया सूरज है उजियारा यही है। भीम का दिया प्यार है उजाला दुलार यही है। संविधान नारा है सहारा यही है, भीम का दिया चांद है सितारा यही है। jay bhim, जय भारत, नमो बुद्धाय।